हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैनल आज की वीडियो में यह हमारे पांच नंबर के गोपाल जी है इनके लिए हमने पुसाग बनाया हुआ है तो सेम पुसाग हमने राधारानी के लिए भी बनाया हुआ है और चैनल पर अप्लोड किया हुआ है वीडियो पहले मैं दी हूं आप वहां से देख सकते हैं वैसे उसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और सेम दिखिए म्राधर अनिको बना के भी आपको सामने फिर से दुबारा इस वीडियो में एक बार लुक इनकी दिखा दे रहे हैं कि बहुत ही सुंदर फिटिंग आई है और ह निखे में गेरा बनाया हुआ है तो इनके लिए नीचे में दोति बनाया हुआ है इस तरह से यह पणाने में बहुत ही सुंदर बहुत ही अच्छी फिटिंग आईगी तो एक बर हम देख लेते हैं इनको पहना के देख सकते हैं कि धूति की कितने अच्छी फिटिंग आई है ये देखिए आगे से और पीछे से भी मैं दिखा रही हूं ये देखिए ये बहुत ही अच्छी फिटिंग आ गई है इनके धूति की और देखने में भी बहुत ही प्यारा और सुन्दर लग रहा है ये कितनी सुन्दर और कितनी अच्छी फिटिंग आई है मैं आगे और पीछे दोनों साइट से आपको गोपाल जी को दिखा रही हूं और साथ में राधा जी भी है हमारे यह वीडियो में हम पाच नंबर के गोपाल जी को पुसाख बना के दिखा रहे हैं और तीन नंबर के हमारे राधा रानी है इनको हमने पुसाख बनाया हुआ है तो यह छे नंबर के गोपाल जी में भी आप यह पुसाख डाल सकते हैं अगर सेम उन से और सेम फंदा लेकर क आप बनाएंगे तो और यह वाला जो पुसाके चार नमर में भी आप डाल सकते हैं तो बहुत ही सुन्दर हमारी फिटिंग आई और इसी बनाना गाइस बहुत ही आसान है और बिल्कुल यह अच्छे तरीके से आप बना लेंगे यह देखिए बहुत ही प्यारा लुक आ रहा ह कि यह हमारे गुपाल जी और राधा जी दोनों आदमें दिख रहा है अब राधा जी को भी बाल पना की यह टोपी पना सकते हैं बाल के उपर से भी हमने राधा जी को और लड़ु गोपाल को कैप पना के दिखा दिया है आपको बहुत ही अच्छे से आ जाएगे इनमें त चलिए देख लेते हैं कि कैसे बन रही है हमारी एड्रेस अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा बहुत से लोग वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते हैं तो लाइक करें लाइक करने में कुछ भी नहीं लगता है फ्रेंड् तो चलिए आए दिख लेते के कैसे बन रही है हमारी एड्रेस गुपाल जी की लिख भख कि आएा लेते के कचा सीर्पा जी कि बाता हैं, भवी एड्रेस आए अपि рук ऑल जी जाए आए आए धिझाभ dá अमशन झाए दिख लेगल झाल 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 प्राइब के लिए हमें से पहले इसमें पीले रंग से हम 44 फंदे डालेंगे तो फंदे हम इस तरह से ही डालेंगे बहुत वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि फंदा इस तरह से हमें डालना है इस तरह से लपेट के इसको खीचेंगे आराम से खीच जाता है फिर इसको इस तरह से लपेटेंगे इस तरह से और इसको इस पर चढ़ा के इसको नीचे की तरफ करके इसको खीच देना है इस तरह से 44 फंदे यानि 44 फंदे हम डाल लेते हैं डालने के बाद आपको बताएंगे कि इसमें हमने 44 फंदे डालने के बाद में इसको पहले वाले फंदे को इस तरह से हम उतार देंगे और आगे वाला फंदा जो है इसको हम उल्टा बुनेंगे यह जो मर अधागा है इसको हम हाइट कर देते हैं अंदर की तरफ इस तरह करके और थोड़ा सा आगे जाके हम कट करके इसको निकाल देंगे तो दो सलाई पले हम उल्टा बना लेते हैं उल्टा बनाने के बाद में आपको बताएंगे कि इसमें हमें क्या करना है इसको इस तरह से हम हाइड कर लेंगे इसके बाद हम कट भी लगा देंगे धागी को तो हमारा यह पता नहीं लगेगा तो चलिए मैं जल्दी से बना लेते हूं बना के फिर आपको बताऊंगी दूसलाई हमने इसको बना करके कंप्लीट कर लिया है अब हमें क्या करना है कि प उल्टा ही बुनाई करना है इस तरह से 2, 3, 4, 5 मना लाएं इसके बाद हागी को पीछे करेंगे और 2 फंद आई एक साथ हम बुन देंगे इसको इस तरह से बुनेंगे तो यह हमारा नेट बन जायेगा फिर हम 5 फंदे को यहां पर बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच इसके बाद फिर फंदे को हम धागे को पीछे करेंगे और दो फंदा एक साथ इस तरह से हम बुनेंगे क्योंकि जब हम ने डालते हैं और फंदा हमें नहीं बढ़ाना है इसमें तो हम दो फंदे को एक साथ बुनाई करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच फिर धागे को पीछे करके और दो फंदा को एक साथ हम यहाँ पर बुन देंगे इस तरह से तो इसी तरह से इसको यहाँ तक हम कंप्लेट कर लेते हैं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है गाईस यह एक सलाई बना करके हमने कंप्लेट कर दिया है नेट डाल दिया है इसमें अब जब हम सीधी सौरी उल्टी सलाई में आएंगे तो फिर से पहले-वाले फंदे को उतार देंगे उतारने के बाद में हम यहाँ से वाइट कलर करेंगे इसमें तो इस तरह से में एड करना है यह धागे को पीछे की तरफ ही रखेंगे यह अच्छा लाइन सिधा लाइन जाता है फरी जाती है हमारी जो चोटी होती है इसलिए पहला फंदा उतार देने पर फिनिसिंग अच्छी होती है इस तरह से हम इसको एड़ करेंगे कोई भी कलर हमें अगर आइड करना होता है तो हम उल्टा कलर उल्टा स्वारी उल्टा जब बुनाई करते हैं उसी में अब देखी जहां पर हमारा नेट आया है वहां पर इस तरह से हम इसको बुनेंगे तो हमारा फंदा जितना था उतना का उतना ही हो जाएगा यह धागा को यहां तक हम ले लेंगे एक बार और दिखा देते हैं कोई भी वीडियो हो फ्रेंट्स आप लोग पूरी वीडियो को देखे और अच्छे से देखे और समझे तो कहीं भी कोई भी इस्टेप ऐसा नही नहीं आती है अगर उसके बावजूद भी आपको समझ में ना आये तो आप प्लीज कमेंट निचे दीवे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं पूछ सकते हैं इसी तरह से सलाई को कहा तक पूरा करेंगे अब हमें यह देखना है तो यह देखिए हम मारा इसमें 44 पं ए से 一चे यह यह 20 वीस पंदा हमने बुन लिया अब यह मैं आरा चार पंदा है इसको हमें ऐलो इर्लो कलर से बुनाई करना है इस तरह से एक व — कव iki — drei और यह हमारा चार यह बाकि का जो हमार वीस पंदा है इसको हम वाल से बुनेंगी dis धाग्या से बुनेंगे और उल्टा ही हमें बुनाई करना है तो चलिए यह सलाई हम कम्प्लीट कर लेते हैं फिर नेक्ट सलाई में आपको बनाना बताएंगे कि इसको हमें किस तरह से बनाना है और कैसे बनाना है यह पूरा सलाई बना करके हमने कम्प्लीट कर दिया है अब हमें कुछ निभी नहीं क करना है इसमें वाइट को वाइट से बुनाई करना है और एलो को एलो से बुनाई करना है हमें और सारा हमें उल्टा ही बुनाई करना है इस तरह से थोड़ा सा मैं एक सलाई आपको दिखा देते हूं ताकि आप जब बनाए तो आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो आप आराम स इसको बना ले, यह इस तरह से हम बनाएंगे, यह यहां तक हमारा बन गया, अब धागे को हम पीछे कर देंगे, और जो हमारा एलो वाला धागा है, इसको हम आगे की तरफ ले आएंगे, इसको उल्टा हम बुनेंगे, इस तरह से यह हमारा चार फंदा हमने बुन लिया, फिर धागे को हम पीछे कर देंगे, और पीछे करके यह वाइट वाले को हम आगे की तरफ ले लेंगे, और लेने के बाद में इस तरह से इसको हम कम्पलीट करेंगे, और हमें यह याद रखना है, कि दूनों साइट से हमें उल्टा ही बुनाई करना है, यह देखिए, इस की तरह से हमें बुनाई करना लें तो चलिया थोड़ा सा क्लाई कर लेते ही चुछा आपको आगे बताऊंगे कि इसके बाद हमें क्या करना है हमने इसको यहां तक अभी बुनाई किया है तो यह हमने वाइड से एक दो तीन यानि छे सलाई हमने बुनाई किया यह सात्वा सलाई हमारा है अगर इसको बनाएंगे तो मराड सलाई हो जाएगा तो अभी तक हमने सा फंदा उतार लेंगे उतारने के बाद में इसको इस तरह से हम बुनेंगे यहां तक बुनने के बाद में इस धागे को पीछे कर देंगे पीछे करने के बाद में जैसे हर से लाई में हम करते आ रहे हैं उसी तरह से में हम वाइट में सुरी ये लोगो हो दो फंदा हम बुनाई करेंगे इसके बाद आगे नहीं बढ़नाएं हैं इस सर्दिक या यहां से हम टर नो य स्तर्डन हो ने के बाद में हमें से्म करना है वैरे फंदे को उतार देंगे और इसके ये बाद अब एलो से बुनाई कर लेंगे इसके बाद हमें अब वाइट धागा लगाना है तो यह इस तरह से धागा हम लगाएंगे ताकि यहाँ पर हमें जो है नेट की तरह ना बने इस तरह से हम धागा बुनेंगे पूरा सलाई हमें इसको उल्टा बुनाई करना है तो चलिए ही सलाई में कमप्लीट कर लेते हूं करके फिर आपको बताऊंगी यह वली सलाई हमने complete कर ली है अब next सलाई में यहां से ले करके यहां तक हम बना रहे हैं फिर यहां पर आएंगे तो आपको बताएंगे यहां तक इसको हमने बुन लिया है अब धागे को पीछे कर देंगे एक बार और यहां पर हम आपको बता रहे हैं और फिर दो फंदे को यहां पर हम बुनाई करेंगे दो फिर धागे को हम पीछे कर लेंगे पीछे करने के बाद में इसको इस तरह से हमें फिर बुनाई करना ह यह पहला वाला फंदा यहां पर हम उतार लेंगे अब उतारने के बाद में धागे को इस तरफ करके हम इसको पीला वाला बुनाई कर लेंगे अब बुनाई करने के बाद में इसको इस तरह से हम धागे को करके वाइट वाला यहां से हम लगाएंगे इस तरह से हमारी बुनाई होते जाएगी इस तरह से परद को हमें तयार करना है तो पर एक साइड का थोड़ा सा और बुनाई करेंगे इसका जितना हमने अभी में फिर आपको आगे बताऊंगे हमने इस को यहां तक बना करके complete किया एक साइट का हमारा परत बन गया है अब देखिए इसमें हम आपको बताएंगे कि पूरा वाइट से हमने एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यानि वी सलाई बनाया है अब हम इस उल्टा साइड से आएंगे यह हमारा उल्टा साइड है तो इससे पीले रंग से हमें पूरा complete करना है पूरा सलाई हमें पीला से ही बनाना है अब वाइट को हमें यूजिस में बिल्कुल भी नहीं करना है यह हमारा किनारी बनेगा दोति के इस तरह से इसको आए यह पूरा हम एलौ से ही बनाएंगे यह देखी यहां फिर वाइट हमें अब नहीं लगाना है वाइट को कट कर देंगे के बाद में थोड़ा से इसको हम हैड करने लिए वाइड को यहां से कोई खूले नहीं इसको इस तरह से हम दबा लेंगे दबाने के बाद में इसको बुनेंगे तो पिला से हम दो सलाई बुनाई करेंगे एक सलाई यह भी बुन रहा है और एक सलाई और बुनेंगे और लाश्ट वाली में हम इसको बंद कर देंगे इस तरह से उन के ऊपर निर्पर करता है कि आपका उन पतला है या मोटा है सेम डिजाइन आप बनाएंगे पतले उन से बनाएंगे, मोटे उन से बनाएंगे, सेम फंदा लेंगे, अगर कोई भी वीडियो देख करके, तो अगर उन में चेंजी होगी, तो थोड़ा सा उनकी फिटिंग में भी अंतर हो जाती है, ये देखी, एक सलाई हमने बना लिया है इसको, अब एक सलाई और बना लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट वाले में हम बंद कर देंगे, वाइट वाले को कट करके धागे को निकाल देंगे, अब इसको यहां तक हमने बनाई कर लिया है, आप देख सकते हैं, ये मारे उल्टा सलाई है, अब ये लाश्ट में, ये दो फंदे को एक साथ हम बंद कर कुछेंगे दो फंदे को एक साथ बुनाई किया और फिर दो फंदे को एक साथ हम बुनेंगे अर धागा रखार में ज़्यादा जूर से खिशना रूज रखना है हमें नॉर्मल यह जैसे बुनाई करते हैं उस तरह से में बुनाई करना है फिर दोसय है, बने और इस तरह से इसको बन है क्यों उसको डिखा रहे हूं, की प्र ऊधारै किनारी बनते जाएगा, इसे बन कब्मेर्श के बंद कर दिया है बंद करने के बाद में इसको यहां पर इक नूड लगा देंगे नूड लगाने से हमारा यह होता है कि ना लूज होता है ना खुलता है यहाँ पर और इस तरह से इस धागे को हम खीच देंगे अच्छे से खीच करके इसके बाद इसको हम कट कर देंगे तो यह देखिए हमारा एक परत होती का बनके तयार है इस धागे को बाद में हम सुई धागे से या स्लाई से अंदर कर लेंगे अब तो जैसे हमने इस परत को तयार किया है उसी तरह से इस परत को तयार करेंगे तो आईए मैं तयार कर लेती हूँ तयार करने के बाद में आपको रेडी कैसे करना है मैं आपको बताऊंगी हमने इस इस परत को बना करके complete कर दिया है ये हमारा दोनों परत इस तरह से तयार है कि यह हमेरा दोनों परत एक size का है है कि हमने यह दिखिए कि इसका इसको इस तरह से हम परत को खोलेंगे और करके इसमें पीले रंग से यहाँ पर हम फंदे डालेंगे यहां से हम फंदा डालेंगे और इस तरह से हम इसमें फंदा डालेंगे एक कि दो कि तेन कि चार कि पांच कि और यह हमारा छे फंदा कि इसमें डाल दिया है यह देखिए अभी इसको हम पांच्छे से लाई उल्टा बनाएंगे तो पहले तो दोनों साइड से इस तरह से हम इसको प्लेन उल्टा बुनेंगे पहला वला फंदा उतार लेंगे और बाकी के फंदे को इस तरह से हम उल्टा बुनेंगे तो चलिए मैं पांच्छे से लाई कंप्लेट कर लेती हूं इसके बाद मैं आपको आगे बताऊंगे किस में हमें क्या करना है इस तरह से लाई को हमने पूरा किया है और बाकी का जो है तो पहला वला फंदा हम फिर उतार लेंगे आग उतारने के बाद में इस तरह से हम उल्टा इसको कंप्लेट करेंगे तो मैं जल्दिस इसको कंप्लेट कर लेती हूं पहले हमने इसको यहां तक बुनाई किया है तो यह दिखे एक, दू, तिन, चार यानि आठ सलाई बुनाया है हमने यह नौवा सलाई है और यह हम दसवा सलाई में आया है तो और द वाले फंदे को उतार लेंगए उतारने के बाद में इस वाले फंदे को हम इस तरह से बढ़ाएंगे इक कर लेंगे हागर करके एक फंदा हम बढ़ा देंगे इस तरह से हमने इसको बढ़ा दिया इसके बाद इस दो फंदे को हम बुन देंगे एक और ये दो फंदा हम बुन देंगे इसके बाद इस फंदे को भी इस तरह से हम बढ़ाएंगे ये लाश्ट में इस तरह से बढ़ा दिया देख में गरने से सद्वावाँ दारश रहा देख लेंगे सब्सक्राइब हो मुधि याद सब्सक्राइब अब फिर जब इधर के से अलाई में हम आएंगे तो पहला फंदा ये उतार देंगे और ये इस फंदे को हम बढ़ाएंगे धागे इधर के तरफ कर देंगे फिर एक फंदा हम बढ़ाएंगे धागा पीछे करेंगे करके हम ने इसको एक फंदा बढ़ा दिया है घ्री को को दूं तो दो अन्यायो हमने बढ़ाया कि धर वे याइक फंदा अम बुन देंगे दो फंदागा बढ़ाएंगे ये दो फंदे को हम बिल्कुर प्लें बुन देंगे और इसको हम बढ़ा देंगे और इसको हम उल्टा बुन देंगे यह हमारा किनारी है यह अच्छा दिखने के लिए हम किनारी वाला फंदा नहीं बढ़ाएंगे और पीछे के सलाई में उल्टा कम्प्लीट करेंगे फिर इस सलाई में हम ऐसे ही करेंगे यह दो फंदे इधर से बढ़ाएंगे और बाकी को हम प्लेन भी उन देंगे तो मैं थोड़ा सार इसमें दिखा देती हूं आपको कि कैसे करना है हमें ज्यादा नहीं बढ़ाना है इसमें एक बार हमने बढ़ाया और फिर एक बार और बढ़ाएंगे हम अब हम इसको उल्टा बुण देंगे और यह और इस फंदा बुण देंगे दो फंदा में बढ़ा देंगे बाकी को प्लेन बुण देंगे तो चलिए हम इतना काम कर लेती हूँ, इसके बाद आपको बताऊंगे, सिधा सलाई हमने बुन दिया है, अब उल्टा सलाई में आए है, तो पूरे सलाई को हम उल्टा कमपलीट करेंगे, तो इस सलाई को भी हम उल्टा कमपलीट कर लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट में आप पूप मताएंगे इस सलाइब को उल्टा बनाके कम्प्लीट कर लिया तो परला फंद हम उतार देंगे अब हमें यहां पर फंदे को कम करना है तो कम करने के लिए हम क्या करेंगे इस तरह से दो दो फंदे को एक साथ हम बुनेंगे यहां पर हमें ध्यान देना है कि हर सलाइं में जब हम सिधाएंगे दो फंडे के एक साथ हम करेंगे हमने बढ़ाया था दूसरे तरीका से पर कम कर रहे हैं हम दूसरे तरीका से यह देखिए इस तरह से हम इसको कम करेंगे हमने यहां पर बिल्कुल भी skip नहीं किया है आपको पूरा अच्छे से बता रही हूं मैं इसको कम कर दिया अब उल्टा सलाई में हम उल्टा बुनेंगे तो मैं इसको भी complete कर लिती हूं कि उल्टा सलाई में हमने उल्टा बना के complete कर लिया अब सिधा सलाई में आएंगे तो फिर पहले फंदे को हम उतार लेंगे और इस फंदे को फिर से हम वही इस्टेप पूरा करेंगे फिर दो फंदे को एक साथ हम बुनेंगे इस तरह से यहाँ पर एक फंदा हो गया है तो एक फंदे को इसको हम दोनों एक साथ बुन लेंगे और फिर उल्टे से लही में हम आएंगे तो इसको उल्टा complete करेंगे तो चलिए मैं इसको complete कर लेती हूं इसके बाद फिर इसी तरह से हमें एक फंदा तक लाना है इस तरह से लाष्ट बाद में इसको यहाँ पर हम अच्छे से नड लगादेंगे और इसको हम कट कर देंगे और इसको अंदर के साइट थोड़ा से थागा को हम खीच लेंगे इसको क्रॉसिव से या अपसुई धागा से या किसी भी चीज से इसको धागे को अंदर की तरफ हाइट कर सकते हैं थोड़ा से यहाँ पे करके आपको बता देती हूं यह देखिए इस तरह से हम इसको कर देंगे तो इस तरह से हमारी या आगे की पट्टी बनके तयार है यहां पर इस तरह से डीजाइन हमने इसको बना दिया अब इसके बाद हमें इसमें क्या करना है इस तरह से क्रोषिया से हमने एक रस्य बनाई हुए यह चैन स्टीच है हमारा चैन बनाया हुए हमने अब हमें क्या करना है कि आगर आप चाहें तो इसको क्रॉसिया से या सलाई से भी आप कर सकते हैं लेकिन हम क्रॉसिया लिया है इजी के लिए इसको इस धागे को हम यहां से यहां से डालते हुए इस तरह से यहां पर जो हमने नेट छोड़ा था यह डालते हुए इस तरह से हम इसको निकालेंगे इसको पहले हम इस तरह से यह देखी यहां पर जो आमने निर्ट छोड़ा तो आपको देख रहा है इस तरह से हमने इसमें डोरी डाल लिया है अब डोरी डालने के बाद में इसको इस तरह से हम हलके हाथों खीचेंगे और खीचके इसको धोति का सेव देंगे कि यह देखें कितना सुन्दर हमारा धोति नुद्र लुक आ गया है यह मरी धोति बन गई है और इसको पीछे के साइड जroid आगे पनाएंगे तो यह हमारे आगे प्ोर्शन हो जायेगा यह हमारी किनारी हो जाए घूति की और यह वछा इसको पीछे कमर में बांदेंगे और बांधने के बाद में यहां पर एक हम कोई बटम वेगर लगा देंगे तो बहुत सुंदर गजब की फिटिंग आएगी यह दोती की आप देख सकते हैं कितना अच्छा यह लूक आ रहा है यह पीछे से हो जाएगा हमारा और यह आगे से तो आप देखाया और यहाँ अमरे में पर बाटम लगा लेती लगाने के बाद में फिर आपको को सब्सक्त वारी करके दिखाओंगे जब पानाएंगे तो इसको हम बान देंगे और इसको यहां से इस तरह से हम लॉक कर देंगे तो वीडियो के सुरू में हमने पाना के भी गुपाल जी को दिखाया हुआ है वीडियो को इसकी इपना करें पूरा डिटेल में अच्छे से देखें तो आपको हर चीज पता लगेगी अगर इसकीप करकर के देखेंगे तो कहीं भी कुछ भी बनाने में आपको प्रोब्लेम हो सकती है तो यह हमने पांच से छे नंबर के लड़ू गुपाल को धोती बनाया हुआ है और पहना करके आपको वीडियो में दिखाये हुआ अप चलिए टोपी बनाना हम आपको बताएंगे हमने इसमें 32 फंदे लिए हुए हैं 32 फंदे लिए हुए हैं इसमें बनाने के लिए पाली वले सलाई हम मुल्टा बनाएंगे तो इस तरह से मुल्टा बना के थोड़ा से बता देते हैं काफी सारे वीडियो में कमेंट आता है कि पूरा बना है तो वीडियो पूरा बनाने से लंबी हो जाती है लिकिन अगर आप इसको अच्छे से देखेंगे फॉलो करेंगे इस तरह से हम उल्टा बनाएंगे तो चार सलाई हम उल्टा बनाएंगे दोनों साइड से ही उल्टा बनाना है तो चार सलाई में उल्टा बना लेती हूं इसके बाद फिर आपको बताऊंगी हमने इसको चार सलाई एलो बनाया है और चार सलाई हमने वाइट बनाया है टोट कि इस तरह से पूरे सलाई को हम बंद करेंगे तो आई ये बंद कर लेके ने के बाद फिर आपको आगे बताएंगे हमने इस तरह से पट्टी बना करके इसको कंप्लीट कर दिया है अब हमें क्या करना है ये पीले वाले को नीचे रखेंगे कि इसको इस तरह से हमें सिलना है इसको यहां से ले करके यहां तक हम इस तरह से इसको शिलाई करेंगे और वही वाले एक सो बटम है हमारा जो इसको आप अपने हिसाथ से जहां भी पसंद आए यहां पर आप इसको अटाइच कर देंगे तो मैं इसको भी सिल लेते हूं इस पर हमने सो बटम भी लगा करें कम्प्लीट कर दिया है तो तीनों पसंद का मरा बनके तयार है यह रही हमारी आज की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को भी सब्सक्राइब करें हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो म थेंक यू